जब से neet की एग्जाम हुई हर बच्चा सोच रहा था कि आज से हमें आराम मिलेगा, एकदम मेंटली शांत हो जाएंगे हम। लेकिन खबर ही कुछ ऐसी आ गई जिससे हर एक वो एस्पिरेंट जिसने neet की एग्जाम दी है और उनके पेरेंट्स हो या उनके टीचर्स हो, हर किसी के लिए एक सरदर्द आके खड़ा हो चुका है। क्योंकि neet की एग्जाम के दिन कुछ ऐसी चीजें हुई है, कुछ ऐसी घटना हुई है जिसके ऊपर अभी तक कोई क्लियरिटी एनटीए ने नहीं दी है, लेकिन काफी सारी बातें चल रही है। कुछ बिहार पुलिस की तरफ से भी एफआईआर की और प्रेस रिलीज की चीजें भी रिलीज हुई है। तो आज आप सभी, क्योंकि आपने तो neet की एग्जाम दी है, लेकिन हम एज ए टीचर भी आपके साथ खड़े होना चाहते हैं, आपको सपोर्ट करना चाहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा मोमेंट है जहां पे कुछ भी हो सकता है, लेकिन ऐसे ही टाइम पे आपको बहुत डराया भी जा सकता है। और ये बहुत जरूरी है कि आप सभी के पास में सही इंफॉर्मेशन हो, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन हो और आप सभी को फैक्ट्स प्रॉपरली पता हो। तो मिस इंफॉर्मेशन ज्यादा ना फैले, इसीलिए एज अ टीचर मैं तुषार पटेल, शिवम सर, हमारे प्यारे जगराज सर, मैं जब भी आपका नाम लेने सोचता हूँ जस्सी सर याद आ जाता है, <laughs> और हमारे प्यारे आलोक सर, हम चारों मिलके आप लोगों के सामने कुछ ऐसी बातें रखना चाहते हैं जो हंड्रेड परसेंट ट्रूथ हो।
जगराज सर।
आप कहीं तो एक पूरा भरोसा दिखा पाए वैसी जगह पे आप हैं, इसीलिए हम आपके सामने कुछ ऐसे फैक्ट्स रखना चाहते हैं जहां पे ये क्या हो रहा है, मैटर क्या है, उसको आप समझा पाए। ऐसा पहले कब कुछ हुआ था, क्या हुआ था, तब डिसीजन क्या था, इसके बारे में बात कर पाए। और आपके लिए reneet क्या एक ही सोल्यूशन है, होगा तो क्या, नहीं होगा तो क्या, आपको ये छोटा सा वीडियो पूरी इंफॉर्मेशन देगा, है ना आलोक सर? बिल्कुल
बिल्कुल, जिससे आपके माइंडसेट में जो भी र्यूमर्स हैं, जो भी बादल छाए हुए हैं, क्लियरिटी नहीं है, उस पिक्चर को हम लोग क्लियर करने की कोशिश करेंगे, जिससे आपके माइंड में कोई स्ट्रेस ना हो और आप अगला जो स्टेप आपका हो सकता है उसके बारे में सोच सकें।
जी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा यही होने वाला है कि फैक्ट्स क्या है, तो फैक्ट्स के ऊपर बातें करते हैं।
बिल्कुल।
शिवम सर बताइए जरा।
जरूर जरूर सर, अगर मैं फैक्ट्स के बारे में बात करूं गाइस तो पहले अपन हम लोग स्टार्ट करेंगे कि ये जो न्यूज है ये इस समय अभी चल क्या रहा है, और अगर अभी के बारे में बात करें
सबसे latest news अगर हम लोग देखें तो फिफ्टींथ ऑफ मे को प्रभात खबर की न्यूज आ रही है, neet पेपर लीक मामले में सीबीआई जांच की मांग, पटना हाई कोर्ट में याचिका दायर।
जी।
इसका मतलब अब ये मामला थोड़ा गंभीर हो चुका है। ये क्यों हो चुका है इसकी बात भी करते हैं। ये देखिए लॉ ट्रेंड में एक न्यूज आई है, calls for cancellation and CBI investigation. आपका जो neet का एग्जाम हुआ है कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसी एविडेंस मिले हैं जिससे ये रियलाइज हो रहा है कि एग्जाम को कैंसिल होना चाहिए और एक सीबीआई इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, ऐसी कुछ लोगों की डिमांड आई है।
जरा समझते हैं एनटीए का मूव क्या है, एनटीए का कहना क्या है। एनटीए का कहना क्या है, अभी हमारे पास पर्याप्त साक्ष्य नहीं है जिससे हम ये मान सके कि नीट का एग्जाम लीक हुआ है। एनटीए का कहना है but we have not received any strong evidence of an alleged paper leak. इसका मतलब अभी उनके पास कोई भी स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है, ऐसा एनटीए की प्रेस रिलीज कहती है। तो जब तक उनकी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं आ जाती है तब तक अभी हम ये नहीं कह सकते हैं कि RENEET होगा ही। चलिए और आगे के फैक्ट्स पर चलते हैं। फिफ्थ मई को आपका नीट का एग्जाम हुआ और फिफ्थ मई को ही एफआईआर हो जाती है। एफआईआर में ये सारी बातें निकल के आती हैं कि कुछ लोग जो इन्वॉल्व थे वो कौन थे, उनके नाम, उनके रोल नंबर्स, इन सब के साथ ये देखिए फिफ्थ मई को ही एफआईआर हो जाती है।
बिल्कुल सर। और फिर आती है प्रेस रिलीज, है ना। और प्रेस रिलीज में उन्होंने साफ साफ बोला था, यहाँ पे देख सकते हो कि संबंधित स्कूल से जले हुए प्रश्न पत्रों के कुछ अवशेष जब्त किए गए जिनकी जांच कराई जाएगी।
दस को हुई।
जांच का अभी रिजल्ट नहीं आया है। इस कांड में गिरफ्तार संगठित गिरोह के सदस्यों से कई अभ्यर्थियों के admit card, post dated cheques and certificate जब्त किए गए हैं। तो इससे पता चलता है कि दाल में कुछ तो काला था, ठीक है नहीं। अब देखिए,
इससे रिलेटेड न्यूज भी आई और इसके बाद नीट पेपर लीक मामले में सीबीआई जांच की मांग की गई।
बिल्कुल, हाँ जी,
ये पिटिशनर हैं सुजीत कुमार सिन्हा, जिन्होंने पटना हाई कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल की कि नीट का एग्जाम कैंसिल कराकर एक बार फिर से नीट का एग्जाम कराना चाहिए, क्योंकि अगर कोई भी इसका लाभान्वित अभ्यर्थी है जिसने इलीगल तरीके से इसका लाभ प्राप्त किया है, तो ये जो सीरियस कैंडिडेट हैं जिन्होंने साल भर मेहनत की है, ये कहीं ना कहीं उनके साथ एक बेईमानी हो जाएगी, इसलिए नीट का एग्जाम दोबारा होना चाहिए।
बिल्कुल। तो अब ये बोलते हैं कि will NTA conduct medical entrance exam again, क्या एनटीए दोबारा नीट कराएगी नहीं कराएगी? तो इसको देख लेते हैं, पहले थोड़ा इतिहास देखते हैं, इसका इतिहास कैसा रहा है।
थोड़ा सा अगर हम बैक कुछ ईयर में जाएं तो हमें वहां से पता चलेगा कि इसका इतिहास क्या रहा है। कभी अगर नीट का एग्जाम लीक हुआ है तो क्या RENEET हुआ है, जरा उसके बारे में बात करते हैं।
हाँ जी, ये एक डॉक्टर विवेक पांडे हैं, ये आरटीआई एक्टिविस्ट हैं और काफी अच्छे मित्र हैं हमारे। इन्होंने ये बताया कि देखो 2015 में हरियाणा में लीक हुआ था पेपर, इसके बाद RENEET हुआ है। एनटीए जब से नीट करा रहा है तब से कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर कर देता है। 16 में पेपर लीक की न्यूज आई थी वाराणसी से, 17 में पटना बिहार से, 18 से 24 के बीच में भी बहुत सारी घटनाएं हुई, लेकिन RENEET नहीं हुआ था। लेकिन 15 में RENEET हो गया था।
पंद्रह में ये देखिए, ये, ये इंडियन एक्सप्रेस की 24 जून 2015 की खबर है कि AIPMT 2015 to be reconducted on July 25 announces CBSE. CBSE ने अनाउंस किया था। और तो और उस टाइम कोर्ट ने बहुत कड़े शब्द यूज किए थे। मैं आपको दिखाता हूं कि कोर्ट ने कौन से कड़े शब्द यूज किए थे। उसने कहा था कि examination stands vitiated even if one student being benefited illegal. अगर एक स्टूडेंट को भी इलीगल बेनिफिट मिल रहा है तो ये भैया नुकसान होगा। It is not possible to catch all the culprit and that's why exam was cancelled. कह रहा था सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल के एग्जाम कैंसिल किया था कि अगर एक भी इलीगल स्टूडेंट को बेनिफिट हुआ है तो एग्जाम दोबारा से होगा। ये
और अगर एक को हुआ है तो ये आइडेंटिफाई करना बहुत ही मुश्किल है कि और लोगों को नहीं हुआ होगा।
बिल्कुल।
इसका मतलब लीकेज है, ये फुल प्रूफ नहीं है। और अगर एक भी अभ्यर्थी इलीगली बेनिफिट पा रहा है तो ये उनके साथ बेईमानी है जिन्होंने बहुत सीरियस तैयारी की है।
जी बिल्कुल सर। सर अब बताएंगे सॉल्यूशन क्या है सर।
तो देखिए, ये तो बहुत ही प्रॉपर स्टेटमेंट दिया था सुप्रीम कोर्ट ने कि एक भी बच्चे के साथ नाइंसाफी होती है, अगर उसने पूरे साल मेहनत की है, वो उसके साथ अगर चीटिंग होती है, उसकी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की सीट को कोई ऐसा बच्चा छीन ले जाता है जो सिर्फ पैसों के दम पर वो सीट ले रहा है, तो वो सही नहीं है और वो जस्टिस मिलना ही चाहिए। अब इसका सोल्यूशन क्या है? तो सोल्यूशन में आपको पता है दो ही ऑप्शन है, या तो RENEET हो या ना हो। RENEET नहीं होगा इसका मतलब अभी जो एग्जाम हुई उसी का स्कोर आपको काउंट होगा। अब यहां पे RENEET होता है तो एक प्रॉब्लम तो आप सभी को क्लियरली दिख रही है कि जिस मोमेंटम के साथ हम लोग अभी तक मेहनत कर रहे थे, जिस एनर्जी के साथ हम लोग मेहनत कर रहे थे, वो सारी चीजें हमें वापस लानी पड़ेगी, हमें और थोड़ा समय देना पड़ेगा। ये सिर्फ मैं आपको आपके मेंटल प्रिपरेशन के बारे में बता रहा हूँ, बाकी इसके लिए गवर्नमेंट का जो भी खर्चा होगा वो तो अलग ही चीज है। आपको वापस तैयारी करनी पड़ेगी, वापस रिस्क लेना पड़ेगा, उसके बाद भी क्या रिजल्ट आए, आपके फेवर में आपके फेवर में ना आए, वो भी हमें नहीं पता। तो हमारा अगर ये RENEET नहीं होता है, अगर RENEET नहीं होगा तब क्या पॉसिबल सोल्यूशन है उसके ऊपर एक बार हम बात करें। अगर RENEET नहीं होता है तो जिन लोगों ने चीटिंग की है उन लोगों को डिस्कार्ड कर दिया जाए और हमें प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के थ्रू पता करना पड़ेगा कि कौन-कौन ऐसे लोग हैं जिन्होंने चीटिंग की है। जितने कल्प्रिट्स है सारे कल्प्रिट्स को आइडेंटिफाई करके उनको एलिमिनेट किया जाए इस neet के एग्जाम से, इस neet की पूरी प्रोसेस से। और ये हर साल के बच्चों के लिए ऐसा बर्डन ना बने, इसलिए एनटीए को भी थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। बट हाँ, इस मोमेंट में हम सब डॉक्टर्स अड्डा के सारे टीचर्स आप सभी के साथ में ही खड़े हैं। मैं वापस बुलाना चाहूंगा कि सर आप लोग भी जरा अपने व्यूज बताएं बच्चों को कि RENEET या no ReNEET, which is more beneficial and what student should have prepared mentally.
देखिए बच्चा, पहली बात तो ये, अगर ये एग्जाम लीक हुआ है जिसके एविडेंस कुछ मिलना स्टार्ट हो गए हैं, ये इन्वेस्टिगेशन में पूरी तरीके से बात सामने आ जाएगी। अगर ऐसा हुआ है तो जरूर हम आपके साथ खड़े हैं। हम एनटीए से अनुरोध करते हैं कि अगर किसी एक बच्चे को भी इसका इलीगल बेनिफिट हुआ है तो फिर जस्टिस होना चाहिए, RENEET होना ही चाहिए। और इसमें जरूर हमारी जो आदरणीय कोर्ट है उसकी तरफ से जरूर ऐसा कोई ऑर्डर आएगा जो आपके हमारे सभी के हित में होगा।
Yes.
लेकिन हमारा तैयारी क्या मोड क्या होना चाहिए, हमें किस चीज के लिए तैयार रहना चाहिए? जगराज सर क्या कहते हैं आप?
सर देखिए, RENEET अगर होता है तो दोबारा से भी उतना बच्चों का मोमेंटम नहीं बन पाता है। तो मैं नहीं कहूँगा कि बच्चे RENEET के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हो। जिनके मार्क्स थोड़ा कम आ रहे हैं अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दो। अगर RENEET होगा भी तो प्रिपरेशन वेस्ट नहीं होगी, वही काम आ जाएगी, और नहीं होगा तो बाकी तुम्हें प्रिपरेशन कर ही रहे हो।
क्योंकि बेटा ये एग्जाम तो कंपटीशन का है।
बिल्कुल।
अगर आप इस इंतजार में बैठे रहे कि RENEET होगा नहीं होगा, आप उन लोगों से पिछड़ जाएंगे जिन्होंने ऑलरेडी तैयारी स्टार्ट कर दी है।
बिल्कुल।
तो आप तैयारी बेटा जरूर स्टार्ट कर दीजिए। आपका अगर RENEET exam होता है तो ये तैयारी, जैसा भी जगराज सर बता रहे थे, ये तैयारी वहां काम आ जाएगी।
बिल्कुल।
और यदि नहीं होता है तो 2025 में तो NEET आपको देना ही है। ये आपकी तैयारी, आपकी जो मेहनत है बेटा कभी बेकार नहीं जाती। मेहनत का तो आउटपुट आपको मिलता ही मिलता है। तो आप मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए। आप इधर उधर के जितनी भी रूमर्स हैं उनको साइडलाइन करिए, अपने आप के दिमाग को ठंडा करिए और एक बार फिर से कमर कस के तैयारी के लिए लग जाइए।
और मैं आप सभी को, हाँ सर आप बोल रहे पहले, पहले <laughs> पहले आप सर,
बिल्कुल। अरे नहीं नहीं सर, अरे सर जरूर जरूर जरूर, बिल्कुल सही बोला आलोक सर ने, और बिल्कुल आप लोगों को फुल मोटिवेशन के साथ तैयारी करनी है और देखो सिलेक्शन तो लेना ही है।
और जिनके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं तो उन्हें तो पैनिक होने की जरूरत ही नहीं है यार,
<laughs>
और और जगराज सर, हम लोग तो यूट्यूब चैनल पे फ्री में कोर्स ला रहे हैं कि जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं आप हमारे डॉक्टर्स अड्डा यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ जाइए।
तुम तो ऑलरेडी अच्छे हो।
हम आपको वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी तैयारी कराना स्टार्ट कर रहे हैं।
वो भी कल से, है ना?
कल शाम छह बजे जुड़ना नहीं भूलना है।
अच्छा, और मैं ये तो चलो हम आप आपको हमारे साथ प्रिपरेशन शुरू करनी है उसकी बात हुई, लेकिन सर मुझे ऐसा लगता है कि बच्चे की जो आवाज़ है कहीं ना कहीं से तो एनटीए तक पहुंच ही जाती है कि क्या है बच्चों का कहना। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा बच्चों कि आपका जो भी व्यू पॉइंट है, आपका जो भी मंतव्य है, आपका जो भी कहना है इस पूरे मामले के ऊपर, आप ज़रूर अपने इस इस वीडियो के कमेंट बॉक्स के ऊपर कमेंट करके बताएँ। Let's use this comment box as a platform की जहाँ पे आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सके, ताकि जब भी ऐसे कोई वीडियो कोई भी अथॉरिटी वाले देखे तो उनको पता चले कि बच्चों का कहना क्या है। आपको अपनी आवाज पहुंचानी बहुत जरूरी है और यही पब्लिक प्लेटफॉर्म्स होते हैं, क्योंकि we are one of the leading platform of the India और कहीं ना कहीं हमारा व्यू पॉइंट आप सभी का व्यू पॉइंट कंसीडर किया जाता है। सो प्लीज कमेंट बॉक्स को यूटिलाइज करें, अपने पेरेंट्स के साथ भी ये सही इंफॉर्मेशन को दिखाएं कि आप, आपके पेरेंट्स काफी बार न्यूज में ये मामला देखते होंगे और मैंने अक्सर देखा है न्यूज में कि भाई आधे घंटे तक एक ही बात को घुमा घुमा के बता दिया जाता है।
बढ़ा चढ़ा के।
आपके आपके पेरेंट्स को भी ऐसा लगता है।
उनको टीआरपी लेनी होती है बेटा, वो सिंपल सी बात है, उनको टीआरपी चाहिए तो वो मामले को कितना भी खींच देते हैं, बढ़ा देते हैं। लेकिन आपको क्या करना है ये आपको पता है। और अगर मन में आपके कोई बात है, जैसा सर ने बताया, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और अगर हमें उनमें से जो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट लगेंगे उनके हम रिप्लाई भी देंगे और साथ में जरूरत होगी तो हम एक नया वीडियो लेके आएंगे। एक बात जरूर मैं कह देना चाहता हूं पूरी डॉक्टर्स अड्डा टीम की तरफ से कि हम आपके साथ हर स्थिति में खड़े हैं। यदि RENEET होना चाहिए तो हम जरूर आपके साथ हैं। यदि हम लोगों को भी दिख जाता है कि हाँ कोई एविडेंस है जो स्ट्रांग है तो डेफिनेटली हम आपके साथ फाइट में साथ में खड़े हैं। और यदि RENEET नहीं हो रहा है तो बेटा 2025 की तैयारी के लिए हम आपके साथ पूरी तरीके से लगे हुए हैं। आप बस अपना डायरेक्शन, अपना लक्ष्य आप निर्धारित करके उस पर लग जाइए।
ठीक है, तो मैं आप सभी को इस वीडियो के लिए कहना चाहूंगा कि आप अपना सपोर्ट जरूर बताइएगा। बाकी हमारी पूरी टीम आपके साथ में है।
Thank you.
Thank you guys, thank you.
okay बेटा।